ओम् स्री जगदंबिकाये नमः भत्त जनो अब आज हम आपको शोयंग बर में राजाओं का बाद विबाद जो भुआ था उष्क था को श्रवन करेंगे ओम् स्री शद्गुरु देबाय नमः श्री गणेशाय नमः श्री सरश्वत्यय नमः ओम् एं रिंग लिंग चामंदाय विच्चे ब्याशी ने बताया दूसरे दिन शुब मुहुर्त में राजा शुबाहु ने अपने महल में राजाओं को बुलाया वहाँ पर अनेक उत्तम मंच बने थे मनोहर अलंकारों से अलंकृत नरेश आकर उन मंचों पर बैट गए इतने में शुबाहु के भोन पर बीनायें तथा बाजे बजने लगे राजकुमारी शशिकला वस्त्र आभुशों उसे शुशच्चित थी बिवाह में धारन करने योग्य समस्त बश्तों उसके सरीर की शोभा बढ़ा रही थी उसमय वह शाक्षात लक्षमी लग रही थी तब उसके पिता शुबाहुने मुश्करा कर उससे कहा पुत्री उठो और हात में फूलों की माला लेकर शभा भवन में चलो देखो आज शभा भवन में बहुत से राजा आये हैं उसमें तुम्हें जो रूपवान गुनवान और उत्तम बंस से शंबंद रखने वाला स्रेष्ट राजा तुम्हारे मन को अच्छा लगे उसी के गले में यह फूलों की माला डाल देना पिताश्री की बात सुनकर शशी कला बूली पिताजी मेरा यह ध्रिल निश्चय है कि मैं शभा में उपस्टित राजाओं के समुख नहीं जाओंगी आप यदि मेरा कल्यान चाहते हैं तो किसी सुमूत में सुदर्सन के साथ मेरा विभा कर दें ब्यास जी ने बताया राजन तब सशी कला की बात सुनकर राजा शुबाहू चिंता मगन हो गई उनकी चिंता का कारण यह था कि इस अउशर पर यदि मैं शोयंगबर में उपस्टित राजाओं से यह कहूं कि मेरी कन्या शोयंगबर में नहीं आना चाहती तो वे दुष्ट बुद्धिवाले राजा मुझे जान से मा जालेंगे इस प्रकार चिंता मगन हो कर तथा मन ही मन को सोच कर राजा शुबाहू नरेशों के पास गई और उन्हें प्रणाम करके बड़ी नम्रता प प्रणाम का शीवक हूं आपके चरणों पर मेरा मस्टक पड़ा है अता आप पूजा आदिश्वीकार करके अपने अपने भवन पधार में की किरपा करें मैं आप सब का किर्ट ग्ये हूं कि आप यहां पधारे मुझे सप्रकार से आपकी शेवा स्वीकार है अब आप से मे शुबाहू की बात सुनकर कुछ नरेश तो चुप रहे परंतु युधाजित की आखे क्रोज से लाल हो गई वह क्रोधित होकर शुबाहू से बोला राजन तुम बड़े मूर्ख हो तुमने श्वयंगबर में क्यों श्वयंगबर ही क्यों रचाया क्या तुम समस्त नरेश चतेशाद हो का अपमान करके चाट अबनकर शुदषन के साथ अपने पुत्री का अबिवा रचाना चाहते हैं मैं अभी तुझे मारए ढालता हूँ इसके बाद सुदरसंदी मेरे हाफ काल का बद flying गर घंजैगा फिर मैं तेरी पुत्री का अबिवा अपने simplhi पूरा कर अशाद्य कला में पढ़ना उचित नहीं है। युधा जित के उत्ते जनापुन भाशन को सुनकर सुभाव शोप के समुद्र में घोते खाने लगे। अधिक शोप मगन हो जए। वे लंबी लंबी शांस छोड़ता हुआ। भावन के अंदर गया और दुखी हिर्दय से अपनी पत्नी से बूला। है प्राण पिरी तुम्हें सभी धर्म मालूम है। तुम पुत्री को समझाओ कि अब भयंकर परिष्टिती आ गई है। इस समय मुझे क्या करना चाहिए। मैं स्वयंकुछ भी करने में अश्मर्थ हू क्योंकि मैं तो तुम्हारे आधिन हूँ, अपनी पुत्री को ऐसा कहो। राजा शुबाहो की बात सुनकर राणी अपनी पुत्री शशीकला के पास गई और उसे बूली पित्री महाराज बहुत दुखी है। यदि तो महटपूर्वक्षुदर्शन का ही बरंकरोजी को आहिक विदि का पालं करते हुए मुझे शुदर्शन के हाथों में शौक दीजे। जिनके नाम का कीर्टन करने से कश्टूप और विपत्यों का नाश हो जाता है। वही भगवती चंडिका हमारी भी माता हैं हमारा कल्यान करेंगी। आज ही रात्रे के समय वैदिक विजी क अनुशार। मेरा पान ग्रहन सुदर्शन के साथ कर दीजे। मैं अकेली ही सुदर्शन के साथ प्रस्तान कर जानूरी। अविस कठा को माने पर शिरान देदें हैं। कल आपको। शषी belli सुदर्शन के विभा की कठा को चुनाएंगे। तब तक के लिए हम आपको प्रणा करते हैं उन स्री जेग दंबिकाये नमाद già